Hello friends, Make Money Trading Academy में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करेंगे कि ऑप्शंस में हम लोग stop loss कैसे लगाते हैं, ठीक है ना। तो टॉपिक ही है आज का stop loss in options trading. क्योंकि देखिए, बहुत दिनों से बहुत सारे सब्सक्राइबर्स जो हमारे हैं उन्होंने हमें व्हाट्सअप किया, मैसेज किया, उनका कई बार रिक्वेस्ट रिक्वेस्ट आया कि काइंडली एक वीडियो आप बनाइए, डिटेल में बनाइए कि ऑप्शंस में हम लोग किस तरह से stop loss stop loss लगाएं, क्योंकि उनको स्पॉट प्राइस में तो stop loss लगाना आता है बट ऑप्शंस में लगाना नहीं आता। तो दोस्तों, हम लोग आज ना मार्केट में कितने तरीके से stop loss लोग लगाते हैं और कौन सा जेन्युइन तरीका है, और सबकी अपनी अपनी अलग-अलग पसंद है, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि जिस तरह से stop loss मैं लगाता हूँ वैसे ही आप लगाएं, ठीक है। कई लोग अलग तरीके से लगाते हैं, बट जितने भी पॉइंट्स हैं, जितने भी तरीके के लोग मार्केट में stop loss लगाते हैं, उन सारे पॉइंट्स पर मैं डिस्कस करूँगा। तो बेटर होगा दोस्तों कि इस वीडियो को आप बहुत सीरियसली देखें, एक एक पॉइंट आप मिस ना करें, और हो सके तो आप एक पेन और नोटबुक लेकर बैठें। जो भी बातें आपको इंपॉर्टेंट लगेंगी आप नोट डाउन कर सकते हैं, क्योंकि ये आपको लाइफ टाइम ये आपको काम आने वाला है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और हाँ, जो दोस्त नए आए हैं, जो फर्स्ट टाइम इस वीडियो में आए हैं, इस वीडियो को पहले ही आप सब्सक्राइब लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, हम लोग इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, पहले तो मैं डिटेल में बता दूं कि stop loss होता क्या है, उसके बाद मैं आता हूँ किस तरह से लगाना होता है, stop loss होता क्या है दोस्तों। तो आइए हम लोग बात कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, दोस्तों stop loss होता है ये कि हम जो अपने लॉस को जो मिनिमाइज़ करते हैं उसके लिए एक प्रोसेस होता है कि हम stop loss अगर सिस्टम में लगा दें तो हमारा लॉस वहीं पर क्या होता है कि कट जाता है, यानी कि उसके नीचे हमारा लॉस और नहीं होगा, राइट। तो हम हम कोशिश करते हैं कि जब भी हम मार्केट में ट्रेड लें, मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ, हमारी कोशिश क्या होती है कि जब भी हम मार्केट में कोई एंट्री लेते हैं दोस्तों, यहाँ मैं लिख देता हूँ, एंट्री लेते हैं तो हमारी कुछ चीज़ें बहुत ही डिफाइंड होती हैं, प्री डिफाइंड होती हैं कि एंट्री हमारा डिफाइंड होता है, टारगेट कहाँ होगा वो हमारा डिफाइंड होता है, ठीक है, और stop loss कहाँ होगा वो हमारा डिफाइंड होता है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, इसका एडवांटेज क्या होता है। एडवांटेज ये है कि देखिए दोस्तों, शेयर मार्केट जो है ना, ये प्रोबेबिलिटी का खेल है। यहाँ पर कुछ भी ऐसा नहीं है कि आपको जो लगता है वही होगा, ठीक है। मार्केट सुप्रीम है और किस तरह से वो बिहेव करेगा, बहुत ही डायनेमिक पर्सनालिटी होती है शेयर मार्केट की। तो हमें क्या करना है, हमें पहले से ही डिसाइड कर लेना है कि हमारी एंट्री कहाँ होगी, हमारा stop loss क्या होगा और हमारा टारगेट क्या होगा। अब मार्केट किस डायरेक्शन में जाएगा किसी को नहीं पता, बट कम से कम आपके हाथ में तो ये है कि आपने यहाँ पे एंट्री ले लिया और आप चाहते हैं कि इसके नीचे अगर जाए तो मैं अपना stop loss यहाँ पे हिट करा लूँगा। इसका मतलब ये कि इसके नीचे मैं और लॉस नहीं लेना चाहता, ठीक है। और आप चाहते हैं कि टारगेट अगर यहाँ पर आए तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप चाहते हैं कि मैं यहाँ पे अपना प्रॉफिट बुक कर लूँ, या फिर अगर आप चाहें तो इस प्रॉफिट को और भी आगे ट्रेल कर करके आप और भी प्रॉफिट को मैक्सिमाइज कर सकते हैं। तो ये तरीका है कि आप मार्केट में किस तरह से ट्रेड लेते हैं, राइट। अब देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको बताऊँ कि stop loss सबसे जेन्युइन जो तरीका है, जो मार्केट में सबसे जेन्युइन तरीका है, उस पर बात कर लेते हैं। उसके बाद मार्केट में कितने तरीके से लोग stop loss लगाते हैं उस पर आता हूँ। देखिए दोस्तों, जेन्युइन तरीका ये होता है कि जब भी हम लोग चार्ट को देखते हैं दोस्तों, जब हम चार्ट को देखते हैं तो चार्ट में मान के चलिए मार्केट अप ट्रेंड में है, for example market up trend में है, मार्केट ने एक हायर हाई बनाया, हायर लो बनाया, हायर हाई बनाया, हायर लो बनाया, हायर हाई बनाया, हायर लो बनाया। अब आप देख रहे हैं मार्केट कुछ देर से एक ही जोन में कंसोलिडेट कर रहा है दोस्तों, ठीक है ना। तो अगर आप लोगों ने सपोर्ट और रेजिस्टेंस के बारे में आप लोगों को जानकारी है तो अच्छी बात है, अगर नहीं जानकारी है तो मैं इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इसका लिंक डाल दूंगा कि किस तरह से सपोर्ट हम लोग ड्रॉ करते हैं, तो आपको मालूम पड़ जाएगा कि जहां से बार बार प्राइस ऊपर की तरफ जाता है, ठीक है, तो एक होता है सपोर्ट लाइन जहां पर प्राइस सपोर्ट ले लेकर ऊपर जा रहा है, तो हम नीचे एक मार्क कर देते हैं सपोर्ट जोन, ठीक है। अब हमारी जो प्लानिंग होती है ऊपर, ये जो रेजिस्टेंस है जहाँ से प्राइस बार बार नीचे आ रहा है, तो हम कोशिश करते हैं कि जब भी प्राइस अब इसे ब्रेकआउट दे तो हम यहाँ बाई करते हैं, यहाँ बाई करते हैं, और ये हमारा stop loss होता है इस सपोर्ट के नीचे, ठीक है। अब कई लोगों के दिमाग में आएगा यहाँ क्यों होता है, ठीक है, हम यहाँ क्यों नहीं लगा सकते, यहाँ क्यों नहीं लगा सकते stop loss, यहाँ क्यों नहीं लगा सकते। आप लगा सकते हैं लगाना चाहें तो, बट मैंने क्या बताया, जो जेन्युइन तरीका है लोग यहाँ क्यों लगाते हैं उसके पीछे की साइकोलॉजी को समझिए आप। दोस्तों देखिए, प्राइस जब भी ऊपर जाता है तो एक पुल बैक लेता है, आप देख पा रहे हैं हायर हाई हायर लो इस फॉर्मेशन में जाता है प्राइस, है ना। अब इस प्राइस ने बहुत देर से कंसोलिडेशन में रहा, अब ब्रेकआउट दिया, ठीक है, इस रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट दिया, और यहाँ पर अगर आपने बाई किया है, यहाँ पर अगर आपने stop loss लगाया है, तो चांसेस है कि अगर कहीं अगर कहीं मार्केट वापस यहाँ से रिवर्स करना चाहा तो मार्केट के पास देखिए कितने हर्डल हैं। एक तो देखिए ये एक बार जब रेजिस्टेंस टूट जाता है तो वो दोस्तों सपोर्ट का काम करता है, ठीक है। तो अब ये जो है एक सपोर्ट का काम करेगा, ये इसे रोकेगा, प्राइस को नीचे नहीं आने देगा, ठीक है। इन केस मान के चलिए यहाँ से अगर नीचे आता भी है तो नीचे एक यहाँ सपोर्ट है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट, क्योंकि बहुत देरों तक मार्केट यहीं पे था, ठीक है। तो अगर प्राइस यहाँ आता है तो चांसेस है कि एक बार यहाँ से फिर सपोर्ट लेके ऊपर जा सकता है, है ना। तो हमारे पास दो हर्डल हैं, एक ये हर्डल है, एक ये हर्डल है। इसलिए कहा जाता है कि कम से कम स्विंग लो, जो भी स्विंग प्रीवियस स्विंग हो उसके नीचे जो होता है कम से कम दस बारह रुपये छोड़कर, इतना नहीं कि एकदम टाइट नहीं रहना चाहिए कि एकदम इसी सपोर्ट पर ही आपने लगा लिया अपना stop loss, थोड़ा नीचे, क्योंकि कई बार होता है प्राइस थोड़ा नीचे जाके एक वीक बना के फिर ऊपर क्लोजिंग दे देता है, ठीक है ना, तो आपका stop loss हिट हो जाता है। तो कम से कम दस पंद्रह रुपये का आप ना गैप दे दे, उसके नीचे आप stop loss लगाएं, तो कम से कम आपके पास चांसेस रहता है कि यहाँ पर दो हर्डल है, एक ये हर्डल है कि प्राइस अगर यहाँ से ऊपर गया है वापस आया तो चांसेस आर वेरी हाई कि यहाँ पे सपोर्ट लेके प्राइस ऊपर चला जाएगा। लेकिन अगर मार्केट नीचे आना भी चाहता है तो क्या होगा कि यहाँ पर जब प्राइस टूटेगा ना, तो यहाँ पे ये जितने भी लोग यहाँ पर थे, ठीक है, मतलब जितने भी बायर यहाँ से बाई किए हैं वो रोकना चाहेंगे, वो एक हर्डल का काम करेंगे, प्राइस को आने नहीं देंगे। लेकिन अगर प्राइस नीचे आ गया तो अब ये हर्डल का काम करेगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ सारे बायर्स बैठे हैं, यहाँ सारे बायर्स बैठे हैं, यहाँ से बायर्स प्राइस को नीचे जाने नहीं देंगे। तो काफ़ी देर तक यहाँ पे लड़ाई होती है बायर्स एंड सेलर के बीच में, तो चांसेस होता है कि वापस प्राइस यहाँ सपोर्ट लेके ऊपर जा सकता है। तो ये जेन्युइन तरीका होता है कि हम सपोर्ट के नीचे, मतलब जो प्रीवियस स्विंग है उसके नीचे हम Stop loss लगाएं तो हमारा क्या चांसेस होता है कि हम stop loss जल्दी हिट ना हो, ठीक है। ये सबसे जेन्युइन तरीका होता है और मैं भी इसी तरह से ही ट्रेड करता हूँ और इसी तरह से stop loss लगाता हूँ। ये एक तरीका हो गया दोस्तों। देखिए दूसरा जो है, मैं एक एक करके बताऊंगा दोस्तों, उसके बाद मैं आपको Zerodha के इंटरफेस को इस्तेमाल करके भी दिखाऊंगा किस तरह से stop loss लगाते हैं, ठीक है। देखिए दूसरा जो कंडीशन हो गया, फॉर एग्जांपल आपके पास वन लाख का कैपिटल है, ठीक है। आप मान के चलिए कि आपके पास कैपिटल है वन लाख का, ठीक है। अब कई लोग होते हैं वो डिसाइड कर लेते हैं कि आज के दिन, एक दिन में मैं फाइव परसेंट के ऊपर मैं अपना stop loss नहीं दूंगा। फॉर एग्जाम्पल वो सोच के रखे हैं कि आज मैं जो भी ट्रेड लूंगा फाइव परसेंट के ऊपर मैं अपना लॉस नहीं बुक करूंगा। तो वन लाख का फाइव फाइव परसेंट कितना होता है, फाइव थाउजेंड, फाइव थाउजेंड होता है ना दोस्तों। तो मतलब उन्होंने ले रखा है कि पाँच हज़ार के ऊपर वो नहीं लेना चाहते stop loss. अब मान के चलिए कि आप ट्रेड ले रहे हैं, ठीक है, आप चार्ट देख रहे हैं और ट्रेड ले रहे हैं, ठीक है, प्राइस ऐसे जा रहा है, ऐसे जा रहा है, ठीक है। अब आपने देखा कि नहीं ये ब्रेकआउट दे रहा है, मैं यहाँ खरीदूंगा, ठीक है, और यहाँ का stop loss आप लगाना चाहते हैं, मान के चलिए नहीं भी अगर लगाना चाहते हैं आप, लेकिन पहले से डिसाइड कर लिए हैं कि पाँच हज़ार रुपये के ऊपर मैं लॉस नहीं लेना चाहता, ठीक है। अब क्या होता है दोस्तों, देखिए हमें सिंपली क्या करना है, इसी को कहते हैं रिस्क मैनेजमेंट या फिर मनी मैनेजमेंट कह सकते हैं, ठीक है। हमें क्या करना है, सिंपली मैं कैलकुलेटर खोल देता हूँ, ठीक है। आपका क्या है कि पाँच हज़ार के ऊपर आप लॉस नहीं लेना चाहते, आप कर लीजिए पाँच हज़ार, ठीक है। और यहाँ पर, यहाँ पर जो है आपने खरीदा है, यहाँ का stop loss आप लेना चाहते हैं, और ये मान के चलिए इस यहाँ से लेके, एक सेकेंड, यहाँ से लेके यहाँ तक की जो दूरी है, गैप है, मान के चलिए सिक्सटी पॉइंट का है, ठीक है। मैं यहाँ पे मार्क कर देता हूँ, यहाँ से लेके यहाँ तक की जो दूरी है मान के चलिए सिक्सटी पॉइंट्स का है, ठीक है, सिक्सटी पॉइंट्स का है। तो अब आपने चूंकि पहले डिसाइड कर लिया कि फाइव थाउजेंड के ऊपर आप लॉस नहीं लेना चाहते, तो आपका कितना होना चाहिए, अगर फाइव थाउजेंड आपका लॉस आपने डिसाइड किया हुआ है तो सिक्सटी से आप डिवाइड कर दीजिए, डिवाइड कर दीजिए सिक्सटी, क्योंकि वो गैप है सिक्सटी का, डिवाइड कर लीजिए। तो कितना निकला दोस्तों, eighty three point three three निकला है, ठीक है। अगर आप बैंक निफ्टी में ट्रेड कर रहे हैं, आप किसी भी इंस्ट्रूमेंट में ट्रेड कर सकते हैं, बट मैं आपको बैंक निफ्टी के बारे में बता रहा हूँ कि अगर बैंक निफ्टी में ट्रेड लेते हैं तो बैंक निफ्टी में एक लॉट में कितना क्वांटिटी होता है, फिफ्टीन। तो आप फिफ्टीन से अगर डिवाइड करें तो कितना लॉट निकला, फाइव पॉइंट फाइव फाइव लॉट। मतलब कि आपको अब जो ट्रेड लेना है दोस्तों, वो कैसे ट्रेड लेंगे कि आप पांच ही लॉट पकड़ के चलिए, ठीक है, फाइव पॉइंट फाइव मतलब पांच लॉट, पांच लॉट के ऊपर आप ट्रेड नहीं लेंगे, ठीक है। आपने अपना रिस्क मैनेज कर लिया, अपना मनी भी मैनेज कर लिया, ठीक है, कि अब जो है प्राइस कितना भी नीचे जाना चाहे इसके नीचे मैं नहीं लॉस लेना चाहता। तो अब इसी को मैं मल्टीप्लाई कर देता हूँ, आप समझ जाइए। मान के चलिए सिक्सटी पॉइंट का ये है, मल्टीप्लाई बाई अगर सिक्सटी कर दें आप फाइव लॉट को, सॉरी ये आपका साढ़े पाँच लॉट था, ठीक है, साढ़े पाँच लॉट था, तो साढ़े पाँच लॉट का मल्टीप्लाई बाई फिफ्टीन अगर क्वान्टिटी करते हैं तो कितना आया, eighty two point five zero multiply by sixty point अगर आप कर दें तो कितना निकल गया, देखिए लगभग वही चार हज़ार, चार हज़ार नौ सौ पचास, पाँच हज़ार के आसपास निकल गया। तो आपको क्या करना है, आपको डिसाइड कर लेना है कि अगर सिक्सटी पॉइंट का गैप है, अगर हो सकता है सेवेंटी पॉइंट का गैप हो या एट्टी पॉइंट का गैप हो, तो आपको डिवाइड कर देना है फाइव थाउजेंड को एटी पॉइंट से या सेवेंटी पॉइंट से, तो आपका निकल जाएगा लॉट साइज कि कितने लॉट में आपको लेना है, कितना क्वान्टिटी में आपको ट्रेड करना है, तो उस तरह से आप ट्रेड कर सकते हैं। तो ये हो गया दोस्तों सेकेंड तरीका हो गया जो कि stop loss लगाने का, ठीक है। अब देखिए कई लोग हैं दोस्तों वो प्राइस के हिसाब से ट्रेड करते हैं, मैं इसे रिमूव कर देता हूँ। कई लोग जो हैं प्राइस के हिसाब से, ठीक है, मैं सबको अभी मैंने आपको परसेंटेज बताया, ठीक है, परसेंटेज बता दिया कि फाइव परसेंट के ऊपर वो लॉस नहीं लेना चाहते, मतलब कि उनके पास वन लाख का कैपिटल है, वन लाख लाख का कैपिटल है और वो फाइव परसेंट के ऊपर ट्रेड नहीं लेना, सॉरी लॉस नहीं लेना चाहते, तो ये फाइव थाउजेंड निकला, ठीक है। ये तो हो गया परसेंटेज वाइज। अब कुछ लोग होते हैं वो डिसाइड करके रखते हैं कि पैसे के हिसाब से, ठीक है, वो परसेंटेज नहीं, वो कहते हैं मैं दिन में दो हज़ार रुपये के ऊपर मैं लॉस नहीं लेना चाहता, ठीक है, या तीन हज़ार के ऊपर मैं लॉस नहीं लेना चाहता, ठीक है, इस तरीके से भी लो, कई लोग लेते हैं। तो उसमें भी सेम कैलकुलेशन है, अगर थ्री थाउजेंड का अगर वो लॉस डिसाइड करके रखे हैं कि तीन हज़ार के ऊपर मैं लॉस नहीं लेना चाहता, तो आप डिवाइड कर दीजिए जितना आपका गैप है। मान के चलिए ये ऐसे करके प्राइस जा रहा है, यहाँ यहाँ से प्राइस ऊपर गया, ब्रेकआउट दिया, यहाँ खरीद रहे हैं, और ये दूरी अगर पचास पॉइंट की है, यहाँ से लेके यहाँ तक मान के चलिए पचास पॉइंट की दूरी है, तो आप पचास से अगर आप डिवाइड करते हैं तो कितना आ जाएगा दोस्तों, सिक्सटी पॉइंट्स, ठीक है, सिक्सटी। इसको अगर आप पंद्रह से अगर डिवाइड कर दें तो पंद्रह चौको साठ, यानी कि चार लॉट, ठीक है, यानी कि चार लॉट। बैंक निफ्टी में आपको चार लॉट ही ट्रेड लेना है, मतलब चार लॉट अगर आप ट्रेड लेंगे और अगर आपका stop loss हिट भी होता है, stop loss हिट भी होता है, क्योंकि अगर ये दूरी जो है पचास पॉइंट की है, तो आपका लॉस कितना होगा, तीन हज़ार रुपये, तीन हज़ार के ऊपर लॉस नहीं होगा। तो ये तीन तरीका है दोस्तों, ठीक है। बट मैं हमेशा कहता हूँ जो जेन्युइन तरीका मैं मानता हूँ, मैं जो भी stop loss लूँ, ठीक है, मेरा यही होता है कि जिस तरह से भी प्राइस ऐसे जाता है, ठीक है, यहाँ अगर मैं खरीद रहा हूँ तो मेरा stop loss यही नीचे होगा। अब चाहे वो मैं एक लॉट में करूँ, चाहे दो लॉट में करूँ, चाहे पाँच लॉट में करूँ, चाहे दस या चाहे पचास लॉट में करूँ, ठीक है, मैं सिंपल क्या करता हूँ कि जैसे ये ब्रेकआउट देता है मैं यहाँ लेता हूँ और इस स्विंग लो के नीचे मैं अपना stop loss लगाता हूँ, ठीक है। ये मेरा जेन्युइन तरीका है और इसी तरह से क्या है लोग लगाना पसंद करते हैं। बट मार्केट में अलग अलग तरीके के लोग हैं, कई लोग प्राइस और कई लोग परसेंटेज के हिसाब से भी ट्रेड लगाते हैं, लेते हैं, ठीक है। तो वो डिपेंड करता है किस तरह से आपको लेना है। अब आते हैं दोस्तों, चलिए हम लोग Zerodha का इंटरफेस खोल लेते हैं एक बार। Zerodha का खोलते हैं, नहीं नहीं मैं काम करता हूँ, सबसे पहले तो आपको मैं ऑप्शंस का दिखा दूँ किस तरह से ट्रेड लेते हैं, ठीक है। उसके बाद ऑप्शंस में किस तरह से लगाते हैं stop loss, क्योंकि क्वेश्चन वही था ये देखिए दोस्तों, ये स्पॉट का प्राइस है, ठीक है ना, ये स्पॉट का प्राइस है, मतलब बैंक निफ्टी का चार्ट है, ये बैंक निफ्टी का स्पॉट का प्राइस है। अब जैसे क्या होता है, मैं जनरली क्या करता हूँ या बहुत सारे लोग क्या करते हैं, स्पॉट के चार्ट को देखते हैं, बैंक निफ्टी के स्पॉट के चार्ट को देखते हैं और यही मान के चलिए, मान के चलिए मैं यहाँ पर एक लाइन मार्क कर दे रहा हूँ हॉरिजॉन्टल, मान के चलिए कि ये एक रेजिस्टेंस है, मान के चलिए, ठीक है, ये एक रेजिस्टेंस है, ठीक है, ये एक रेजिस्टेंस है मान के चलिए, और नीचे ये एक सपोर्ट है, मैं ये भी मार्क कर दे रहा हूँ, नीचे ये एक सपोर्ट है, ठीक है। अभी क्या है कि जनरली लोग क्या करते हैं या फिर मैं क्या करता हूँ, मैंने डिसाइड कर रखा है कि अगर ये ब्रेकआउट देता है तो मैं ऊपर तक का टारगेट लूंगा और ये मेरा stop loss होगा, इसके नीचे सपोर्ट के नीचे stop loss होगा फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। तो अब मैं स्पॉट में क्या करता हूँ, मैं बैठा रहता हूँ, मैं जो भी लॉट लेना चाहता हूँ, पाँच लॉट, दस लॉट, पंद्रह लॉट, बीस लॉट, मैं जैसे ही ये ब्रेकआउट देता है मैं ऑर्डर प्लेस कर देता हूँ, तुरंत ऑर्डर प्लेस कर देता हूँ। कितने का करता हूँ प्लेस ऑर्डर, मान के चलिए देखिए राइट हैंड साइड में देखिए forty four thousand five hundred fifty nine है, तो ये strike price at the money मैं लेता हूँ, तो एट द मनी का क्या प्राइस आएगा, forty four thousand five hundred fifty nine है। तो आप दोनों ले सकते हैं, चाहे forty four thousand five hundred का आप स्ट्राइक प्राइस लीजिए, चाहे forty four thousand six hundred, six hundred का स्ट्राइक प्राइस लीजिए। तो अगर आप ये लेते हैं स्ट्राइक प्राइस तो मैं खरीद के बैठ जाता हूँ, ठीक है, forty four thousand six hundred का या फाइव हंड्रेड का स्ट्राइक प्राइस का खरीद के बैठ जाता हूँ। अब अगर प्राइस ऊपर तक जाता है, जहाँ तक मेरा टारगेट है वो हिट होता है, तो मैं तुरंत क्या करता हूँ, अपना सेल ऑर्डर कर देता हूँ, ठीक है, सेल ऑर्डर प्लेस कर देता हूँ, मेरा पोजीशन वहाँ से कट हो जाता है। या तो फिर क्या है, या इसके नीचे सपोर्ट के नीचे प्राइस जाता है तो मैं तुरंत अपना क्या होता है कि एग्जीक्यूट कर देता हूँ, सेल ऑर्डर हो जाता है, हम मैं बाहर निकल जाता हूँ, ठीक है। ये एक तरीका हो गया कि स्पॉट प्राइस को देख के ऑप्शंस में ट्रेड लेने का। अब दूसरा है कि आप कहते हैं नहीं, मैं ऑप्शंस में ही ट्रेड करना चाहता हूँ, ऑप्शंस में ही मैं लगाना चाहता हूँ अपना stop loss, राइट। तो चलिए मैं ओपन करता हूँ। अब देखिए ये स्पॉट का मैं चार्ट खोल के दिखाता हूँ। मान के चलिए दोस्तों, अभी जो स्पॉट का प्राइस कितना था जहां पे मैंने ट्रेड लिया था, forty four thousand five hundred. तो आप एक काम कीजिए, forty four thousand five hundred यहाँ पे लिखिए, ठीक है। और आप क्या खरीदने वाले हैं, सीई, मतलब आपका व्यू था कि मार्केट ऊपर जाएगा, तो उस समय आप क्या करते हैं, सीई बाई करते हैं। तो forty four thousand five hundred का जो सीई है, अगर मैं ये खरीदता हूँ, अभी आज कितना डेट है, आज फोर्थ ऑफ सितंबर है, ठीक है, तो सिक्स, सिक्स ऑफ सितंबर को एक्सपायरी है, मान के चलिए मैं वीकली एक्सपायरी में ट्रेड ले रहा हूँ, ठीक है, तो मैं वीकली एक्सपायरी का ये सिक्स ऑफ सितंबर का ये स्ट्राइक प्राइस है, मैं ले रहा हूँ forty four thousand five hundred का सी। अब मैं बाई कर रहा हूँ, ठीक है। ये देखिए Zerodha का इंटरफेस है दोस्तों, ठीक है। अब आपने देख लिया कि एक लॉट मिनिमम यहाँ होता है कि एक लॉट आपको मिनिमम बाई करना पड़ेगा, ठीक है, मिनिमम एक लॉट। अब आपको stop loss लगाना है, ठीक है ना दोस्तों, अब आपको stop loss लगाना है। और आपने देखा जहां पर आपने बाई किया, जो बाई का प्राइस था, यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ, मान के चलिए ये फोर्टी फोर थाउजेंड का, एक सेकंड में इसे हटा देता हूँ, पहले फोर्टी फोर थाउजेंड का मैं निकाल लेता हूँ ऑप्शंस का चार्ट, forty four thousand five hundred का सी ई जो है इसका पहले चार्ट निकाल लेता हूँ दोस्तों, ठीक है। ये सिक्स ऑफ सितंबर चार्ट खोल लेता हूँ। ये चार्ट ओपन हो गया दोस्तों, ठीक है। मैं वॉल्यूम को ज़रा हटा देता हूँ। ये चार्ट ओपन हो गया। अब आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जो है मुझे खरीदना है, सी ई खरीदना है, मतलब मार्केट ऊपर जाएगा, ठीक है। सी ई आप खरीदने वाले हैं। तो अब जब सी ई खरीदने वाले हैं और आपने मार्क कर रखा है कि ये, ये आपका सपोर्ट और रेजिस्टेंस मार्क मैं कर दे रहा हूँ। ये मान के चलिए कि आपको दिख रहा है ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट है, हाँ दिस वाला, हाँ दिस लाइन। और आपको लगता है कि ये ब्रेकआउट देगा तो मैं बाई करूंगा, आपको लगता है ये ब्रेकआउट करेगा तो मैं बाई करूंगा और इसके नीचे मैं stop loss लगाऊंगा। ये आपने सोच रखा है कि इस सपोर्ट के नीचे मैं stop loss लगाऊंगा। तो जैसे ही ये ब्रेकआउट देगा तो आप देख लेंगे कि ब्रेकआउट का प्राइस कितना आ रहा है वहां पे, आप देख लीजिए यहाँ पे जो ब्रेकआउट का टाइम है two hundred thirty four rupees forty eight पैसे, ठीक है। तो जैसे ही ये ब्रेकआउट करता है तो वो आपका two hundred thirty four rupees forty eight पैसे का आपका stop loss, sorry buying order होना चाहिए। Stop loss कहाँ होना चाहिए, टू हंड्रेड रुपीज़। ये देख पा रहे हैं आप, तो टू हंड्रेड रुपीज़ है तो आप एक काम कीजिए वन हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़ लगा लीजिए, तो आपका stop loss one hundred ninety nine का लग जाएगा। और आपका जो टाग ये है एंट्री प्राइस जो है टू हंड्रेड थर्टी फोर रुपीज़ का है, ठीक है, टू हंड्रेड थर्टी फाइव ही पकड़ लीजिए। तो यहाँ पर आपकी एंट्री होगी और यहाँ पर आपका stop loss. अब आपको चाहिए कि मैं कैसे stop loss लगाऊं Zerodha में या फिर अपस्टॉक में, किसी में भी, तो मैं आपको जो इंटरफेस दिखाने वाला हूँ वो है Zerodha का, ठीक है। तो देखिए ये कोई स्पॉन्सर्ड नहीं है कि मैं Zerodha का मैं कोई स्पॉन्सरशिप लिया हुआ हूँ, ठीक है, बट मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है, मैं आपको दिखा रहा हूँ किस तरह से लेना है। कहाँ गया, एक सेकेंड, मैं इसको बाई कर लेता हूँ, ठीक है। ये sixty sorry forty four thousand five hundred का सी ई है, सिक्स ऑफ सितंबर का है। मैं इसको बाई ऑर्डर करता हूँ। अब देखिए दोस्तों ये खुल गया यहाँ पर बाई ऑर्डर। अब आपको क्या करना है, अब आपको करना है stop loss लगाना है, ठीक है। आप चाहते हैं stop loss लगाना, तो stop loss ये देखिए प्राइस देखिए राइट हैंड साइड में यहाँ कितना दिखला रहा है, टू हंड्रेड रुपीज़। ये सपोर्ट एरिया है, मैं यहाँ कर देता हूँ, ठीक है, टू हंड्रेड रुपीज़ ये सपोर्ट एरिया है। तो आप लगाना चाह रहे हैं कि वन हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़ पे आपका stop loss हिट हो जाए, अगर प्राइस नीचे आए तो उसके नीचे आप stop loss नहीं लेना चाहते, ठीक है। और आपका ये बाइंग ऑर्डर है दो सौ चौंतीस रुपये अड़तालीस पैसे, ठीक है। अब मान के चलिए कि आपको stop loss लगाना है तो दो दो तरीके होते हैं दोस्तों। एक होता है S L, S L order जिसको कहते हैं stop loss ऑर्डर, एक होता है S L M, stop loss जो है मार्केट प्राइस के अकॉर्डिंगली जो stop loss हिट होता है उसको कहते हैं एस एल एम। तो मैं पहले एस एल एम करके दिखलाता हूँ। तो एस एल एम करेंगे तो आपके पास क्या होता है कि यहाँ पर ये प्राइस लगाने का ऑप्शन नहीं आता है, आपको ट्रिगर प्राइस लगाना होता है, ठीक है, ट्रिगर प्राइस। तो अभी आप यहाँ पे ट्रिगर प्राइस को एडजस्ट कर लीजिए। आप क्या चाहते हैं कि जब प्राइस, अभी प्राइस कितने पे है दोस्तों, टू हंड्रेड नाइनटीन रुपीज़ पे है, टू हंड्रेड नाइनटीन रुपीज़ पे है। मान के चलिए प्राइस जब नीचे आएगा तो टू हंड्रेड रुपीज़ नीचे है, है ना। अगर वन नाइन्टी नाइन का आप लगा रहे हैं stop loss तो आपका ट्रिगर प्राइस यहाँ पे डाल दीजिए वन हंड्रेड नाइन्टी नाइन पॉइंट फिफ्टी पैसे डाल दीजिए, ठीक है। इसका मतलब ये हो गया दोस्तों कि जैसे ही वन हंड्रेड नाइन्टी नाइन पॉइंट फिफ्टी पैसे पे प्राइस आएगा, आपका जो ब्रोकर है वो एक्सचेंज को इन्फॉर्मेशन दे देगा कि प्राइस जो है, ट्रिगर प्राइस जो है वो ट्रिगर प्राइस है nineteen one hundred ninety nine rupees fifty पैसे। तो अपने आप ही क्या होगा, जैसे ही वन नाइन्टी नाइन का प्राइस आएगा आपका ये stop loss हिट हो जाएगा, ठीक है, अपने आप ही वो एग्जीक्यूट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे ही यहाँ पे आप कर देंगे बाई, वो अपने आप ही एस एल ऑर्डर ले लेगा, ठीक है। ये हो गया एस एल एम ऑर्डर। अब अगर आप कह रहे हैं कि नहीं मेरे को एस एल मार्केट प्राइस के हिसाब से नहीं लगाना है, मैं अपना लिमिट सेट करना चाहता हूँ, तो आप एक काम कीजिए एस एल कर लीजिए, ठीक है, आपने एस एल। और हाँ, ये भी पहले डिसाइड करना पड़ता है कि आपका ये ओवरनाइट पोजीशन है या इंट्राडे। तो मान के चलिए मैं इंट्राडे में कर रहा हूँ चाहे सी एन सी कोई भी कर रहा हूँ, ठीक है। तो अभी आप एस एल ऑर्डर जब लगाएंगे तो एस एल पे क्लिक करेंगे। अब एस एल पे क्लिक करेंगे, अब आपके पास दो ऑप्शन आ गए, ट्रिगर प्राइस लगाने का ऑप्शन आ गया और प्राइस जो आपका जो लिमिट ऑर्डर है वो लगाना चाहते हैं। तो पहले तो आप ये कर लीजिए कि आप टारगेट जो है, ठीक है, आप चाहते हैं कि टारगेट सॉरी जो stop loss का जो आपका लिमिट है वो है वन हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़ का आपका ये प्राइस है कि आप वन हंड्रेड नाइन्टी नाइन पे चाहते हैं कि प्राइस मेरा हिट हो जाए, ठीक है। तो ट्रिगर प्राइस आप डाल दीजिए one hundred ninety nine rupees fifty पैसे, कि जैसे ही आपका प्राइस आने से पचास पैसे पहले ही आपका ब्रोकर एक्सचेंज को इन्फॉर्म कर दे इन्फॉर्म कर देगा कि ये स्ट्राइक प्राइस आने वाला है, सॉरी ये प्राइस आने वाला है, इसे आप एग्जीक्यूट कर दो। तो जैसे ही आपका one ninety nine point five zero आएगा, ठीक है, तो उसके आसपास कुछ भी प्राइस हो उसमें आपका पोजीशन जो है अपने आप ही वहाँ कट जाएगा। मतलब आपका stop loss पहले से डिसाइडेड रहता है कि यहाँ पर 199.50 के पास stop loss कट जाए। तो ये तरीका होता है दोस्तों कि आप अपने Zerodha चाहे अपस्टॉक या किसी भी जो इंटरफेस यूज़ करते हैं, इस तरह से आप stop loss लगा सकते हैं। और जो मैंने आपको तरीका बताया दोस्तों कि मार्केट में किस किस तरीके से लोग stop loss लगाते हैं, अब उसमें से चूज़ कर लीजिए जैसे आपको करना है। तो मैं तो पसंद करता हूँ कि जैसे ही मार्केट इस तरह से जाता है दोस्तों, मैं मेरा जो तरीका है ट्रेड करने का, मैं ऐसे करता हूँ कि मान के चलिए प्राइस ऐसे ऊपर जा रहा है, ऊपर जा रहा है, तो मैं जैसे ही ये ब्रेकआउट देता है मैं यहाँ बाई करता हूँ और इसके नीचे का मैं stop loss लगाता हूँ। मैं कभी वो डिसाइड नहीं करता कि हाँ मेरे कैपिटल का फाइव परसेंट मैं stop loss लगाऊंगा या दो हज़ार रुपये लगाऊंगा, इस तरह से मैं कोई नहीं लगाता। हाँ, इस तरह से मैं नहीं करना पसंद करता। अब वो डिपेंड करता है मार्केट में सब अलग अलग हैं, सबकी अपनी अलग अलग रिस्क एपेटाइट है, तो जो जैसे ट्रेड करना चाहता है करे। बट जेन्युइन तरीका यही होता है कि stop loss आप वहाँ लगाएंगे जो प्रीवियस स्विंग लो होता है उसके थोड़े नीचे लगाइए, क्योंकि यहाँ से बाइंग आई है, ठीक है, यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ है, तो मार्केट जब वापस आए तो कम से कम दो हर्डल मिले, एक हर्डल ये मिले, एक हर्डल ये मिले, तुरंत आपका stop loss हिट ना हो जाए। यहाँ कहीं अगर आप लगा देंगे, अगर आप सोचेंगे नहीं एक हज़ार रुपया मैं लॉस लेना चाहता हूँ और यहाँ आपने लगा दिया, एक ही बार कहीं प्राइस टूटा तो आपका stop loss हिट हो जाएगा, है ना। तो ये डिपेंड करता है कैसे आपको करना है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये चीज़ एकदम क्लियर हो गई होगी कि ऑप्शंस में किस तरह से ट्रेड करना होता है और ऑप्शंस में किस तरह से stop loss लगाना होता है। उम्मीद करता हूँ आपको चीज़ें एकदम क्लियर हो गई होंगी। अगर आपको क्लियर नहीं हुई है, अगर आपको लगता है कि इसको कुछ और डिटेल में बताऊं या कोई क्वेश्चन है आपके पास, तो आप कमेंट बॉक्स में आप कमेंट ज़रूर दीजिए, ठीक है। प्लस अगर आपको वीडियो पसंद आता है, अच्छा अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें। और हाँ दोस्तों, मैं एक चीज़ और कह दूँ कि जितने भी लोग हैं, जो भी हमारे व्यूअर्स हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, उन सब लोगों को कह रहा हूँ कि हमारा टेलीग्राम चैनल है, मैं वहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक डाल दूंगा।
हर रोज़ मंडे टू फ्राइडे मैं रात को नौ बजे से लेकर साढ़े नौ बजे तक मैं इंडेक्स एनालिसिस करता हूँ। जिन लोगों को भी फ्री में आकर वहाँ पे चीज़ों को सीखना है, क्योंकि और भी वहाँ पे बहुत सारे फ्रेंड्स ऑल ओवर इंडिया से जुड़ते हैं, ठीक है, वो बहुत कुछ क्वेश्चंस रखते हैं और हम लोग बैठ के सॉल्व करते हैं। तो अगर आपको सीखना है तो वो फ्री टेलीग्राम चैनल है, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। मैं वो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों। तो ये वीडियो अगर पसंद आया दोस्तों तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें दोस्तों। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो को मैं यहीं वाइंड अप करता हूँ, फिर मिलता हूँ किसी अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।